You are a badass by Jen Sincero. इस बेस्ट सेलिंग बुक से आज मैं आपके साथ कुछ ऐसे स्मार्ट आइडियाज शेयर करने वाला हूँ जिससे कि आप अपने सारे सेल्फ डाउट्स ओवरकम करके अपना ड्रीम लाइफ लीड करना शुरू कर पाओ। Smart idea नंबर 1, लोग क्या sochenge उसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस देने के बदले आप खुद क्या सोचोगे उसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस दीजिए। सारे दोस्त मिलकर ड्रिंक्स कर रहे हैं, अब ऐसे में आप अकेला अगर कहते हो नहीं यार मैं ड्रिंक नहीं करता, तो वो लोग शायद अरे बच्चे को हॉर्लिक्स पिलाओ कोई, ऐसा कुछ कहकर लेग पुल करने लग जाएंगे। ये सोचकर ना चाहते हुए भी आपने उनके साथ पीना शुरू कर दिया। इससे शायद आप उन दोस्तों के सामने कूल डूड बन पाए, लेकिन अपनी नज़र में आप नीचे गिर गए, क्योंकि आपको अच्छे से मालूम है कि ये सब चीज़ें सेहत के लिए कितना हानिकारक होता है और आपको कोई इच्छा भी नहीं था, लेकिन सिर्फ उन लोगों के सामने खुद को कूल ड्यूड दिखाने के लिए आपने अपनी नज़र में खुद को गिरा लिया। ऐसे में ऑथर Jen Sincero कहती है, याद रखे you are a badass. Badass उसे ही कहा जाता है जो कुछ भी हो जाए लेकिन अपने ट्रू सेल्फ के साथ कभी कंप्रोमाइज़ नहीं करता। एक बैडएस के लिए लोग उसके बारे में क्या सोचते हैं उससे ज़्यादा वो खुद अपने बारे में क्या सोचता है वो उसके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Smart idea नंबर 2, आप कैसा फील कर रहे हो उसके लिए दूसरे किसी को ब्लेम करना बंद करो। सोचिए आप असल में लंबे हो, लेकिन कोई आपको नाटा कहकर गुस्सा दिलाने की कोशिश करता है, क्या आप उससे गुस्सा होगे? कभी नहीं। लेकिन मान लीजिए आपका ड्रीम था आर्मी ज्वाइन करना, लेकिन हाइट थोड़ा सा कम होने की वजह से आपको आर्मी ज्वाइन करने का मौका नहीं मिल पाया। अब अगर आपको कोई नाटा कहकर गुस्सा दिलाने की कोशिश करेगा तो आप गुस्सा हो जाओगे, और तब अगर मैं आपसे पूछूंगा कि आप गुस्सा क्यों हो रहे हो, तो आप कहोगे क्योंकि वो इंसान मुझे नाटा कहकर बुला रहा है इसलिए। लेकिन असल में क्योंकि आप अपने ड्रीम को अचीव नहीं कर पाए और वहाँ से आपके दिमाग में ये बैठ गया है कि आप नाटा हो और नाटा होना बुरा है, इसलिए आप गुस्सा हो रहे हो। कोई आपके साथ कैसा बिहेव करेगा ये उनका चॉइस है, वो आप चाहो भी तो कंट्रोल नहीं कर सकते। लेकिन आप अपने मन में किस बात को सच मानोगे, नाटा होना बुरा है या अच्छा है, वो आप चाहो तो ज़रूर कंट्रोल कर सकते हो। ऐसे ही ज़िंदगी के हर एक फील्ड में होता है। कोई अगर आपको गरीब बोलने से आप गुस्सा होने लग जाते हो तो इसका मतलब ज़िंदगी में आप जितना अमीर बनना चाहते थे उतना अमीर शायद आप नहीं बन पाए, इसलिए आपको कोई गरीब बोलने से आप गुस्सा हो जाते हो। इसीलिए ऑथर ने सजेस्ट की है कि अगर किसी के बिहेवियर से आपको बुरा लगता है तो उन्हें उसके लिए ब्लेम करना बंद करके उसके पीछे छुपा हुआ आपका कोई नेगेटिव बिलीफ जो कि असली रीज़न है उसे ढूंढ निकालिए और कोशिश कीजिए उसे किसी पॉजिटिव बिलीफ से रिप्लेस करने के लिए।
Smart idea number 3, पहले खुद से प्यार कीजिए फिर किसी दूसरे से। लाइफ के सबसे बड़े बड़े डिसीजंस जैसे कि करियर, जॉब, मैरिज, इन सब में भी हम अपने बारे में ना सोचकर दूसरे किसी के बारे में सोच के कभी कभी ऐसा डिसीजन ले लेते हैं कि फिर ज़िंदगी भर हमें अफसोस करके बिताना पड़ता है। दूसरे लोगों का क्या हुआ हमारे बारे में किसी नेगेटिव जजमेंट को हम इतना सच मान लेते हैं कि फिर हमारे अंदर सेल्फ डाउट पैदा होने लग जाता है। दूसरों की केयर तो हम कर लेते हैं, लेकिन अपने सेहत का ध्यान रखना ही हम भूल जाते हैं। तो भाई अगर आपका अपना कप ही खाली होगा तो उससे आप दूसरे किसी का कप कैसे भरोगे? इसलिए एक बैडएस की तरह अपने सेल्फ डाउट को ओवरकम करके अपने ऊपर कॉन्फिडेंस बढ़ा के अपना ड्रीम लाइफ लीड कर पाने के लिए ऑथर ने इस बुक में बार बार इस बात पे जोर दिया है कि पहले खुद से प्यार कीजिए फिर किसी दूसरे से। Smart idea number 4, आपके नेगेटिव बिलीफ्स या आपके और आपके गोल्स के बीच में सबसे बड़े ऑब्स्टिकल्स है। अगर बचपन से आप अपने मम्मी पापा को पैसा कमाते हुए स्ट्रगल करते हुए देखते आए हो तो शायद आपके अंदर ये नेगेटिव बिलीफ है कि पैसा कमाना तो बहुत मुश्किल काम है और यही आपके अमीर बनने के रास्ते में सबसे बड़ा ऑब्स्टिकल है। इसी नेगेटिव बिलीफ की वजह से शायद कोई अच्छा खासा बिजनेस अपॉर्चुनिटी मिलने पर भी आप आगे बढ़ने की हिम्मत नहीं जुटा पाओगे। आपके अंदर से वो नेगेटिव बिलीफ जिसे ऑथर ने बिग स्नूज कही है वो आपको रोक लेगा। इससे अगर आप बचना चाहते हो तो इन जैसे सारे नेगेटिव बिलीफ्स को एक के बाद एक आइडेंटिफाई करके आपको उन्हें एग्जैक्ट ऑपोजिट पॉजिटिव बिलीफ से रिप्लेस कर देना होगा। और इसके लिए ऑथर ने पॉजिटिव एफर्मेशंस जैसे कि अमीर बनना आसान है और मैं भी अमीर बन सकता हूँ, ऐसे बातों को बार बार अपने मन में रिपीट करने की सलाह दी है, जिससे कि आपका कॉन्शियस माइंड जो कि अल्टीमेटली आपकी पूरी लाइफ को कंट्रोल कर रहा है, उसमें जो नेगेटिव बिलीफ स्टोर हुआ पड़ा है वो पॉजिटिव बिलीफ से रिप्लेस हो जाए। Smart idea number 5, हमेशा एक प्लेयर के जैसा माइंडसेट रखने की कोशिश कीजिए। बचपन में हम सबके ढेर सारे ड्रीम्स होते हैं, लेकिन बड़े होते होते जैसे जैसे हम फेलियर फेस करते हैं धीरे धीरे वो ड्रीम्स गायब होने लग जाते हैं। ऊपर से अगर आसपास के लोग सपोर्टिव नहीं होते हैं तो ये गायब होने की स्पीड और भी बढ़ जाता है। इस लाइफ प्रॉब्लम का सोल्यूशन के तौर पे ऑथर ने कही है एक बैडएस प्लेयर की तरह अपना माइंडसेट रखने का। एक प्लेयर जैसे एक मैच हारने के बाद पूरी तरह से खेलना ही बंद नहीं कर देता, बल्कि उस गेम में उसने जो गलती की है उससे सीखकर अगली बार थोड़ा और बेटर खेलने की कोशिश करता है। ऐसे ही अगर कभी हमें भी अपनी लाइफ में फेलियर का सामना करना पड़े तो गिव अप नहीं कर देना चाहिए, बल्कि अपने गलतियों से सीखकर खुद को माफ़ करके बिल्कुल एक बैडएस की तरह ज़िंदगी में आगे बढ़ते रहना चाहिए। तो अब अगर मैं इस पूरे वीडियो को समअप करूँ तो आज की इस वीडियो से हमें ये सारी चीज़ें सीखने को मिला। आप चाहो तो वीडियो को पॉज करके एक स्क्रीनशॉट ले सकते हो।
अगर आप हमेशा खुद को दूसरों से कम मानते हो, अगर आप लैक ऑफ सेल्फ कॉन्फिडेंस की प्रॉब्लम से गुजर रहे हो, तो Jen Sincero की लिखी हुई book you are a badass आपको ज़रूर एक बार खुद से पढ़ना चाहिए। आप चाहो तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से जाकर इस बुक को खरीद सकते हो। अब आखिर में आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर इस वीडियो से आपको इतनी सी भी मदद मिली हो तो इसे ज़रूर अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिए, क्योंकि ये वीडियो जितना ज़्यादा शेयर होगा मैं समझूंगा उतने लोगों को मैंने सच में कुछ मदद किया है। Thanks for watching. More wisdom, more solution, better life.